हमने इससे पहले मॉड्यूल में ये सीखा कि स्मार्ट किसको कहते हैं, यानी क्या टेक्निक है जिसके ज़रिए से हम ऑब्जेक्टिव्स की स्टेटमेंट को जो है फोकस्ड रख सकते हैं। और वो मैं आपकी स्लाइड पे स्पेसिफिसिटी, मेजरेबल होना, अचीवेबल होना, उसका रेलेवेंट होना, इसी तरह से टाइम बाउंड होना, ये नज़र आ रहा है। और स्लाइड के बिल्कुल बॉटम पे एक स्टेटमेंट लिखी हुई है जिसको मैंने कहा है कि ये स्मार्ट ऑब्जेक्टिव है। अच्छा, इस स्मार्ट ऑब्जेक्टिव को पढ़ने से पहले ये देख लें कि ऑब्जेक्टिव किस शक्ल में नहीं लिखना चाहिए, जो कि मैं अमूमन देखता हूँ कि रिसर्चेज में, थीसिस में लोगों ने लिखे होते हैं। मसलन एक पुअरली स्टेटेड कैसा ऑब्जेक्टिव हो सकता है, an analysis of leadership practices फ़र्ज़ कर लें, ये एक ऑब्जेक्टिव है। इसके ऊपर मैं आप देखिए कि मैंने एक टाइटल लिखा है कि ये एक रिसर्च का टाइटल था, उस रिसर्च के टाइटल को फिर एम में कन्वर्ट किया कि अगर इसको एम की सूरत में लिखा जाए या स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम की सूरत में लिखा जाए तो ये कुछ इस शक्ल में लिखा जाएगा जैसे नज़र आ रहा है। और इस स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम को या एम को सामने रखें और ऑब्जेक्टिव्स में ढालना हो तो ऑब्जेक्टिव लोग अमूमन इस शक्ल में भी लिख लेते हैं कि an analysis of leadership practices. अब इस फ़िक्रे की मुख्तलिफ डायमेंशंस हैं जी। लीडरशिप प्रैक्टिसेस मुख्तलिफ नौइयत की हो सकती हैं। अपने कोलीग्स के साथ आपका बिहेवियर, आपका स्टाइल ऑफ मोटिवेशन, आपकी उन उनको वर्क एंगेजमेंट देना और बेशुमार इस तरह के टॉपिक्स हैं जो तमाम के तमाम लीडरशिप प्रैक्टिसेस का हिस्सा है। तो अब मुझे एक्चुअली जब तक मैं इसको स्पेसिफाई नहीं करता, जो पहला पॉइंट था वहाँ पे कि मैं क्या मैं लीडरशिप प्रैक्टिसेस में तमाम प्रैक्टिसेस को एड्रेस करना चाहता हूँ, जो कि ऑब्वियसली डूएबल नहीं होता, किसी एक रिसर्च में डूएबल नहीं होता। और अमूमन ऑब्जेक्टिव्स की स्टेटमेंट लिखने वाले के जहन में भी वो एक स्पेसिफिक पॉइंट होता है, लेकिन वो लिखते वक्त उसको जेनेरिक लिख देता है, जिससे फिर उसका स्कोप अनलिमिटेड हो गया। तो हम अगर लीडरशिप प्रैक्टिसेस की बजाय, और एनालिसिस का लफ्ज़ भी यहाँ थोड़ी देर देख लीजिए, एनालिसिस एक बड़ा ब्रॉड सा लफ्ज़ है जी, जिसके ये इनको हम ना वीक वर्ब्स कहते हैं। एनालाइज करने में मुख्तलिफ एंगल्स हैं, किस तरीके से क्या एनालाइज करना है और किस तरीके से एनालाइज करना है।
सो, हमें इस स्टेटमेंट में सिर्फ कहने का मकसद ये है कि आप जो वर्ड्स चूज़ करें, जो वर्ब चूज़ करें, जो वेरिएबल चूज़ करें, वो जितना स्पेसिफिक होगा, जितना टू द पॉइंट होगा, उतना आपको उसको दूसरों तक कन्वे करने में और ख़ुद समझने में आसानी होगी। अब हम नीचे एक स्टेटमेंट जो लिखी है वो पढ़ते हैं। A study into the impact of ethical behaviour of school leaders. अब मैंने वो जेनेरिक जो लफ्ज़ था लीडर्स उसको स्पेसिफाई करके स्कूल लीडर्स पे कर दिया, और बिहेवियर जो इनको हमने कहा लीडरशिप वाले, उनमें से एक ले लिया एथिकल बिहेवियर उसका लीडरशिप का। स्कूल टीचर्स किस बात पे? On the level of teachers motivation. Teachers motivation जो है, यानी अपेरेंटली साफ ज़ाहिर है एक स्टडी के ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट एक तो नहीं होगी, मल्टीपल होंगी। सो ज़ाहिरन आप देखिए तो ये नज़र आता है कि कुछ सब वेरिएबल्स हैं टीचर कमिटमेंट के और कुछ सब वेरिएबल्स होंगे ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर के। ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर के वेरिएबल्स में से हमने लीडरशिप प्रैक्टिसेस को लिया जो कि एक सेट ऑफ सब वेरिएबल्स में से एक है, और दूसरी तरफ हमने टीचर कमिटमेंट में से एक सब वेरिएबल उठाया टीचर मोटिवेशन, और पहला ऑब्जेक्टिव इस पे फोकस्ड है। इसके अलावा जो और ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट्स आप लिखेंगे वो उन्हीं दो वेरिएबल्स के जो टाइटल में हैं उनके मुख्तलिफ हिस्सों को एड्रेस करती होंगी। सो ये एक स्टेटमेंट ये है। अब इसमें क्लैरिटी किस बात में? पहली बात कि एनालाइज नहीं लिखा, इम्पैक्ट। इम्पैक्ट का ये एक स्ट्रॉन्ग वर्ब है जिसका एक क्लियर कट पर्पस है कि हम कोई इंटरवेंशन देंगे, उसको थोड़े अरसे तक सिखाएंगे, फिर वो इंटरवेंशन टाइम ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद उसको कुछ अरसे तक नहीं सिखाएंगे और फिर भी जाके देखेंगे कि वो कितना उसका असर बाकी है। ये सारा जो सीक्वेंस है ऐसा मेजर करने को इम्पैक्ट कहते हैं। सो ये लफ्ज़ पहली बात इसके स्पेसिफिक होने में कि जो वर्ब आप यूज़ करें उसके एक स्पेसिफाइड क्लियर मीनिंग होने चाहिए, वो मल्टीपल मीनिंग्स में इस्तेमाल ना होता हो। उसके बाद एथिकल बिहेवियर हम देखेंगे, इसका impact of ethical behaviour of obviously organisational leaders हैं, स्कूल लीडर्स हैं, लेकिन हमने उनका एक पहलू ले लिया एथिकल बिहेवियर, और उसको हमने फिर एक दूसरा पहलू जिसको हम डिपेंडेंट कह सकते हैं वो है टीचर्स मोटिवेशन, जो कि बेसिकली टीचर कमिटमेंट का एक हिस्सा है। तो हम इन दोनों के ऊपर उसका असर देखने की कोशिश कर रहे हैं। आप देखिए कि इसमें मेजरेबल होना क्या है कि आपके पास एथिकल बिहेवियर ज़्यादा स्पेसिफिक टर्म्स में अवेलेबल टर्मिनोलॉजी है जिसके सब पार्ट्स का पता है और वो ज़्यादा कंक्रीट है इन टर्म्स। इसी तरह टीचर मोटिवेशन एक कंक्रीट आइडिया है जिसके अपने सब फैक्टर्स हैं, आगे इंडिकेटर्स हैं जो कि ज़्यादा क्लियरली लिस्ट किए जा सकते हैं as compare to teacher commitment overall. So हमने इसको यूँ स्पेसिफिक बनाया। मेजरेबल का मतलब यह है कि यहाँ से मुझे नज़र आता है कि मैंने एथिकल बिहेवियर्स का रिकॉर्ड इकट्ठा करना है।
और टीचर मोटिवेशन का रिकॉर्ड इकट्ठा करना है। ये दो वेरिएबल्स हैं जिन पे मैंने लेना है, डाटा कलेक्ट करना है और इन दोनों के बारे में टूल्स जो हैं वो अवेलेबल भी हैं और बनाए भी जा सकते हैं। क्योंकि अब ये स्पेसिफाई हो गया तो ये अचीवेबल भी है। अचीवेबल से मुराद है कि इसको मेज़र करना, रिकॉर्ड करना और उस टाइम फ्रेम में करना जिसमें आपको अलाउ किया गया है वो भी आपके सामने क्लियरली लिखा हुआ होगा। और ये क्योंकि दोनों सब वेरिएबल्स जो हमने लिए, एथिकल बिहेवियर और टीचर मोटिवेशन, ये दोनों डायरेक्टली पार्ट हैं जो हमारे मेन वेरिएबल्स थे, ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर और टीचर कमिटमेंट। सो ये ऑब्जेक्टिव डायरेक्टली कंट्रीब्यूट भी करता है towards addressing our main purpose of the study, जिसको आपने स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम कहा था, उसको हासिल करने में ये हेल्पफुल भी है। सो लिहाजा इस तरीके से अगर आप देखिए तो ये पांच एलिमेंट जो हमने इससे पहले डिस्कस किए थे वो पांचों इसमें काफ़ी हद तक क्लियर कट नज़र आते हैं अगर आप इसको एनालाइज करें। आप जब भी ऑब्जेक्टिव्स की स्टेटमेंट लिखें, लिखने के बाद उसको इन पांच चीज़ों के अगेंस्ट एनालाइज करके देखिए कि क्या ये करेक्टरिस्टिक्स उसमें हैं या नहीं है। और ये पहली दफ़ा स्टेटमेंट लिखने में अमूमन नहीं कवर होते, क्योंकि उस वक़्त आपका माइंडसेट कुछ और तरह से होता है। जब आप उस स्टेटमेंट को इसके अगेंस्ट देखते हैं तो फिर आपको ज़्यादा क्लियरली अंदाज़ा होता है कि आपका स्टेट आपकी स्टेटमेंट कितनी क्लैरिटी से इन चीज़ों को कवर करती है। आप ये प्रैक्टिस करके देखिएगा, आपके ऑब्जेक्टिव्स की स्टेटमेंट आपके लिए, रीडर के लिए बिल्कुल ज़्यादा क्लियर क्लियर फॉर्म में लिखी जा सकेंगी और उनकी contribution to purpose of study या स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम जो आपने लिखी हुई है वो भी आपको ज़्यादा क्रिस्टल फॉर्म में नज़र आएगी।